Hey student, welcome once again. बच्चों आज की इस वाली वीडियो में हम लोग class eight chapter number six squares and square root का जो exercise number six point one है उसका फर्स्ट क्वेश्चन आपको सॉल्व करना सिखाएंगे। और हमेशा की तरह जो मैं आगे वीडियोस बनाऊंगा ना आगे के क्वेश्चंस का, तो उन सभी का जो लिंक रहेगा नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जाकर के आप all videos of chapter six में क्लिक करना तो आपको इस चैप्टर के जितने भी वीडियोज़ रहेंगे वो आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये स्टार्ट करते हैं और देखते हैं फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या दिया गया है। तो what will be the unit digit of the squares of the following number, यानी कि ये जो नंबर्स दिए गए हैं तो जब इनका हम स्क्वायर निकालेंगे, देखो स्क्वायर होता क्या पहले तो आप ये समझो। स्क्वायर मतलब होता है कि जो भी नंबर रहे उसका दो बार मल्टीप्लाई करना ही उसका स्क्वायर कहलाता है। जैसे कि मान लो नाइन है तो नाइन का स्क्वायर क्या होगा, तो नाइन मल्टीप्लाई नाइन कितना होता है, एटी वन होता है ना, तो नाइन का स्क्वायर एटी वन हो जाएगा। ठीक है, अब हमसे ये पूछा जा रहा है कि ये जो नंबर्स हैं इतने सारे, इनका स्क्वायर का जब हम इसका स्क्वायर निकालेंगे तो उनका यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट का मतलब क्या होता है कि सबसे स्टार्टिंग का जो डिजिट होता है ना, जिसको हम लोग इकाई संख्या बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, ये वाला डिजिट कितना आएगा। तो देखो जब कभी भी, अब यहाँ पर इतना बड़ा तो नंबर है है ना, फाइव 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 इतना लंबा चौड़ा है, तो हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो शाम हो जाएगा। इसलिए आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है, एक छोटा सा ट्रिक अप्लाई करना है। ट्रिक क्या है कि देखो जो लास्ट वाला नंबर रहता है ना, बस उसी का टू टाइम्स मल्टीप्लाई करो तो जो आंसर आएगा आप समझ जाना कि इसके स्क्वायर का यूनिट डिजिट में ही वही नंबर आने वाला है। जैसे टू हंड्रेड सेवेंटी टू है ना, इसका लास्ट का जो नंबर है वो कितना है, टू है, तो मैं क्या करूँगा, टू मल्टीप्लाई टू कर दूंगा, तो टू टू जा कितना हो जाएगा हमारा, फोर हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि टू हंड्रेड सेवेंटी टू के यूनिट डिजिट में ना फोर आएगा। अब देखो इसको लिखना कैसे है, मैं आपको वो समझा देता हूँ। तो देखो हम फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, जहाँ पर हमें एटी वन दिया हुआ है ना, तो इसमें स्टेटमेंट अगर आप लिखना चाहो तो बहुत ही लंबा चौड़ा स्टेटमेंट हो जाएगा, लेकिन बस आपको समझ में आ गया है तो हम सिंपल से स्टेटमेंट लिखेंगे कि unit digit of the square will be, यानी कि जो इसका स्क्वायर निकलेगा उसका यूनिट डिजिट होगा। ठीक है, तो कितना होगा, तो देखो इसका स्टार्टिंग जो नंबर है यूनिट डिजिट कितना है, वन है, तो स्क्वायर हम लोग निकालने के लिए क्या करते हैं, वन का मल्टीप्लाई वन से ही करते हैं, यानी कि जो भी यूनिट डिजिट में नंबर रहेगा ना उसी का मल्टीप्लाई उसी से कर दो, तो वन का मल्टीप्लाई वन से करोगे कितना आएगा, वन आएगा। इसका मतलब कि जब हम इसका स्क्वायर भी निकालेंगे, एट्टी वन मल्टीप्लाई एट्टी one करेंगे ना, तो भी उसका जो यूनिट डिजिट निकलेगा वो कितना निकलेगा, वन निकलेगा। सेम टू सेम इसी तरीके से सेकेंड वाला क्वेश्चन बना लो। ठीक है, जहाँ पर हमें कितना दिया हुआ है, टू हंड्रेड सेवेंटी टू दिया हुआ है, तो इसमें भी आप पूरा क्या करना है, इसी तरीके से स्टेटमेंट लिख देना कि unit digit of the square will be, और उसके बाद फिर क्या करोगे कि जो भी यूनिट डिजिट है अभी टू है तो टू का मल्टीप्लाई टू से कर दो, तो टू टू जा कितना होता है, फोर होता है। तो जब आप इसका स्क्वायर निकालोगे यानी कि two hundred seventy two multiply two hundred seventy two करोगे तो भी उसका यूनिट डिजिट फोर ही निकलेगा। आगे चलते हैं, जितने भी क्वेश्चन आप जल्दी जल्दी इन लोगों को बना लो, ये स्टेटमेंट वगैरह जब आप फेयर में बनाना ना तब फिर आप पूरा बार बार ये स्टेटमेंट लिखना, अभी आप एक ही बार स्टेटमेंट लिखो और सभी को सॉल्व कर दो। जैसे कि सेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन है, ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसका जो यूनिट प्लेस में कितना नंबर है नाइन है, तो हम लोग नाइन का मल्टीप्लाई नाइन से कर देते हैं। तो नाइन नाइन जा कितना होता है हमारा एट्टी वन होता है। तो अब बोलोगे सर कि यूनिट प्लेस में कौन सा होगा, तो यूनिट प्लेस में ये जो लास्ट वाला नंबर होता है ना वन होता है, तो यहाँ पर आप इक्वल करके लास्ट में वन भी लिख दोगे, ठीक है। कि ये जो यूनिट प्लेस में जो हमारा नंबर निकलेगा तो एट्टी वन तो हो नहीं सकता, दो नंबर तो यूनिट प्लेस में हो नहीं सकते, एक ही नंबर होगा। तो ये जो लास्ट का नंबर होगा ना वही हो जाएगा उसका यूनिट प्लेस में, यानी कि वन। तो जब कभी भी हम लोग सेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन का स्क्वायर निकालेंगे, यानी कि इसका multiply seven hundred ninety nine से करेंगे ना, तो उसका यूनिट प्लेस कितना आएगा, वन आएगा। क्लियर है, कितना बड़ा नंबर आ जाए जो लास्ट का डिजिट निकलेगा हमारा वही उसका यूनिट प्लेस होगा स्क्वायर में, ठीक है। फोर नंबर में कितना दिया हुआ है, तो फोर नंबर में हमें दिया हुआ है थ्री एट फाइव थ्री, ठीक है, थ्री एट फाइव थ्री। यहाँ पर कितना यूनिट प्लेस में थ्री है, तो बस थ्री का मल्टीप्लाई थ्री से कर दो, तो थ्री थ्री ज़ा होता है नाइन, इसका मतलब इसके स्क्वायर की यूनिट डिजिट में नाइन आ जाएगा। चलिए जल्दी से आगे बनाते हैं। फिफ्थ नंबर में हमारे पास कितना है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, लास्ट में आ गया फोर, तो हम लोग करेंगे four multiply four, four four जो होता है सिक्सटीन, तो यहाँ पर हमारा कितना आ रहा है यूनिट प्लेस में सिक्स आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम लोग इसका स्क्वायर निकालेंगे वन टू थ्री फोर का, तो उसका भी यूनिट प्लेस में कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। तो लास्ट में आप इक्वल करके सिक्स भी इस तरीके से लिख दोगे, ठीक है। सिक्स नंबर में चलते हैं, वहाँ पर कितना दिया हुआ है twenty six thirty eight seven, ठीक है, twenty six thirty eight seven. तो भले नंबर कितना बड़ा रहे, हमको तो क्या करना है, यूनिट प्लेस देखना है। यूनिट प्लेस में सेवन है तो बस सेवन मल्टीप्लाई सेवन किया, आ गया फोर्टी नाइन। तो फोर्टी नाइन के लास्ट में कितना है, यूनिट प्लेस में कितना है, नाइन है, इसका मतलब कि इसके स्क्वायर के यूनिट प्लेस में भी नाइन होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, और बड़े नंबर्स दिए गए हैं। सेवन नंबर में कितना है नंबर भैया, तो fifty two sixty nine eight, fifty two sixty nine और एट, तो हमको तो एट से मतलब है, तो यहाँ एट मल्टीप्लाई एट कर दो, आ जाएगा सिक्सटी फोर। तो यहाँ पर यूनिट प्लेस में फोर हो गया, इसलिए इसका आंसर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। देखा कितना सिंपल है। तो बस एक बार आपको समझने की देरी है, उसके बाद ये सभी क्वेश्चंस खुद ब खुद सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। एट्थ नंबर का क्वेश्चन में क्या दिया गया हमें, double nine double eight zero, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन ये। लास्ट में जीरो आ गया, तो जब कभी भी किसी भी स्क्वायर नंबर के लास्ट में, यानी किसी भी नंबर के लास्ट में अगर जीरो आता है ना, तो उसको स्क्वायर निकालने में भी लास्ट में जीरो आता है। जैसे कि टेन हो गया हमारा, तो टेन का स्क्वायर निकालेंगे कितना आता है, टेन टेन जा हंड्रेड, लास्ट में जीरो आ गया। अगर मान लो टू ट्वेंटी है तो ट्वेंटी ट्वेंटी जा होता है फोर हंड्रेड, लास्ट में फिर जीरो आ गया। थर्टी है तो थर्टी थर्टी जा होता है नाइन हंड्रेड, लास्ट में जीरो आ गया। यानी कि कभी भी अगर जीरो रहता है लास्ट में, ठीक है, तो हमारा जो यूनिट प्लेस रहता है ना, यानी कि स्क्वायर का यूनिट डिजिट, उसमें भी लास्ट में जीरो हो जाता है। अगर आप चेक करना चाहो तो इस तरीके से चेक भी कर सकते हो, जीरो मल्टीप्लाई अगर आप जीरो करोगे तो कितना आएगा, जीरो ही आएगा, यानी कि यूनिट प्लेस में हमारा जीरो होने वाला है। क्लियर है। आगे चलते हैं, नाइन नंबर का क्वेश्चन जो हमारा है वन टू सेवन और नाइन सिक्स, ठीक है, one two seven nine six, unit place में है सिक्स, तो ये हो जाएगा हमारा six multiply six equal to thirty six, और यहाँ पर यूनिट प्लेस में फिर से कितना आ गया, सिक्स आ गया। इसका मतलब कि जो हमारा स्क्वायर निकलेगा उसके यूनिट प्लेस पे भी सिक्स ही रहेगा, ठीक है। और ये जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें फाइव टाइम फाइव दिया गया है, one two three फोर और ये फाइव, तो लास्ट में फाइव है तो बस फाइव मल्टीप्लाई फाइव कर दो तो हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव। और इसके ट्वेंटी फाइव के भी यूनिट प्लेस में फाइव है, इसका मतलब कि स्क्वायर के भी यूनिट प्लेस में फाइव ही होगा। और इस तरीके से हमारी ये क्वेश्चन जो होता है ना कंप्लीट होता है। और कुछ इसमें करना ही नहीं है, बस आपको ये जो लास्ट वाला डिजिट है वो देखना है, ठीक है। पूरे क्वेश्चन को बनाना अपने से एक बार प्रैक्टिस करोगे तो आपके दिमाग में अच्छे से फिट हो जाएगा। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है उसको मैं आपको छोटे से ट्रिक से समझा दूंगा, ठीक है। Thank you for watching.